हेलो बच्चू कैसे हुआ सब अच्छे हो ना आज पता है मैं आपको ऐ अक्षर की कहानी सुनाओंगी तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं एक ऐश्वर्या नाम की लड़की थी उसके दादा जी उसको रोज एक नई नई कहानिया सुनाया करते थे एक दिन क्या हुआ दादा जी ने एश्वर्या को एरावत की कहानी सुनाई एरावत पता है कौन है इंद्रक का हाथी जो इंद्रक का हाथी रहता है उसको एरावत कहते है एश्वर्या को एरावत बहुत अच्छा लगा एश्वर्या ने कहा दादा जी अगर मेरे पास एराव तो मुझे बहुत अच्छा लगता तभी क्या हुआ पता है दूसरे दिन ऐश्वर्याब का जनम दिन था जनम दिन पे दादा जी ने ऐश्वर्याब को क्या उपहार दिया पता है ऐलुमिलियम वाला एरावत एरावत को देख के ऐश्वर्या बहुत खुश हो गई तभी क्या हुआ शाम को पता है जादा मिठाई खाने से न दादा जी की तबियत खराब हो गई फिर दादा जी को सब एम्बुलेंस में बिठा के दबा खाने लेके गए दबा खाने में डॉक्टर एनक पहने हुए था और एक्सरे को देख रहा था तभी दादा जी डॉक्टर के पास गए डॉक्टर ने दादा जी से कहा कि आपने जादा मिठाई खाई इसकी वज़े से आपकी तबियत खराब हो गई फिर डॉक्टर ने दादा जी को दबाई दी दादा जी ठीक हो गए सब घर आ गए तो य ये थी ए अक्षर की कहानी, आपको कैसी लगी, अच्छी लगी ना, तो इस कहानी के अंदर हमने कौन-कौन से शब्द सेखिए, ए एरावर, ए एनांक, ए एश्वल्या, इस कहानी के अंदर और भी ए अक्षर के शब्द है, वो आपको धुमना है और अपनी मैल को बताना है, तो चलिए, अब देखते हैं कि ए अक्षर को लिखा कैसे जाता है, Curve, Slanting Line, One More Curve, Slipping Line, Slanting Line, ये बन गया हमारा ए.